रवि को ढूँढने गया, उसके बाद उसको राजीव से रिप्लेस कर देंगे। तो यहाँ हम देख सकते हैं होम टैब में मैग्नीफायर पे हमने क्लिक किया, फिर हमें वहाँ पे फाइंड ऑप्शन मिला, हमने फाइंड ऑप्शन पे क्लिक किया, रवि एंटर किया एंटर किया, यहाँ पे रवि हाईलाइट हो गया। यहाँ पे हम देख सकते हैं किस तरीके से रवि हमारा हाईलाइट हो गया। तो हमारे फाइंड ऑप्शन ने हमारा टेबल में रवि फाइंड कर लिया है। अब हम रिप्लेस पे क्लिक करेंगे, रिप्लेस क्लिक करते रिप्लेस विद का ऑप्शन ओपन हो जाएगा। वहाँ पे हम लिखेंगे कि हम रवि किससे रिप्लेस करना चाहते हैं। हमने लिख दिया राकेश। यहाँ पे हमने देखा ये जो रवि लिखा हुआ था वो रिप्लेस होके अब राकेश वहाँ पे लिखा आ रहा है। तो इस तरीके से हम फाइंड और रिप्लेस ऑप्शन इस्तेमाल करते हैं और किसी भी डाटा को किसी और डाटा से रिप्लेस करने का सबसे ईजीएस्ट और शॉर्टकट तरीका यही है। तो आप इजीली किसी भी डाटा को किसी भी अनदर डाटा से रिप्लेस कर सकते हैं, आपको ढूँढने की ज़रूरत नहीं है।